नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं प्ले स्टोर अप्लिकेशन अपडेट केसे करें प्ले स्टोर एप अपडेट करने का सही तरीका क्या होता है क्या आप भी अपने प्ले स्टोर एप को अपडेट करना चाहते हो तो आप कैसे अपडेट कर सकते हो 99% लोगों को ये नहीं पता है कि Play Store एप अपडेट कैसे करते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं और वीडियो को सुरू करने से पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए हो तो चैनल को एक बाद जरूर सब्सक्राइब कर देना और वेल आइकन को प्रेस कर देना और वीडियो को एक लाइक जरू कर देना और Play Store एप अपडेट करने का सही तरीका क्या है 2024 में इस वीडियो के अंदर आपको में Complete Pro से बता देता हूँ अब Play Store एप अपडेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के स्क्रीन पर Play Store एप को ओपन कर लेना है अब यहाँ पर आपका Play Store एप ओपन हो जाएगा तो कोने में आपको उपर राइट साइड में आपकी प्रोफाइल फोटो देखने को मिल जाएगे या आप अपने YouTube चैनल का लोगो लगा रखे होंगे तो वो दिखाई देगा तो आपको इसी के उपर किलिक करना है और जैसे आप इसके उपर किलिक करोगे आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पी आपको नीचे एक सेटिंग से लिखा हुआ आएगा तो आपको इसके उपर किलिक करना है अब जैसे आप इसके उपर किलिक करोगे तो यहाँ पी सेटिंग का एक नया पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पी आपको पहला option देखने को मिल जाएगा general का second वाला option देखने को मिल जाएगा network preference और third option देखने को मिलेगा purchase verification और fourth option देखने को मिलेगा family वाला और यहाँ पी जो आपको fifth option देखने को मिलेगा about जिसमें लिखाव play store build version device certification और यहां पर आपको एक छोटा सा एरो तो आपको इसी एरो पर किलिक करना है अब जैसे आप इस एरो पर किलिक करोगे तो आपके प्लिश्टोर एप का वर्जन यहां पर दिखाई देने लगेगा कि आप अपने प्लिश्टोर एप का वर्जन कौन सा यूज कर रहे हैं अब दोस्तु प्लिस्टोर एप अपडेट करने के लिए यहां पी आपको अपडेट प्लिस्टोर पे किलिक करना है जैसे आप अपडेट प्लिस्टोर पे किलिक करोगे आपके सामने यहां पी कुछ इस प्रकार से निकलके आपसन आएगा तो दोस्तु आपको यही पर आकर और अ वर्जेन मरे update हो चुका है प्लिस्टोर से और downloaded इंस्टॉल इप भी हो चुका है तो आपको goулite पर क्लिक कर देना है और अगर आपका update नहीं हुआ है तो आपको इसी अप्डेट प्लिस्टोर पर आगे और अपने Google प्लिस्टोर को अपडेट कर लेना यही एक सही तरीका है प्लिस्टोर एप अपडेट करने का अब दुस्तो हम यहां से बेट आ जाते हैं और आज की इस वीडियो को यही पर एंड करते हैं और वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को एक बाद जुरूर सब्सक्राइब कर देना जब तक लिए नए ही वीडियो में फिर से मिलते हैं